Question है अपने सामने A reduction of 20% in the price of wheat enables to buy 5 kg more wheat for Rs. 320 The original rate in Rs. per kg of the wheat was देखिए, question बिलकुल आसा होना है कोई डरने वाली तो बात ही नहीं है सबसे पहले क्या बोल रहा है 20% की कमी हो रहा है प्राइज में 20% की कमी हो रहा है या फिर अपने इसमें अगर 5 से multiply कर दें दोनों साइड इसमें भी 5 से multiply कर दो इसमें भी 5 से multiply कर सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है एक equation में दोनों साइड multiply कर सकते हैं ठीक है तो 5 में अगर 20 का multiply करें कितना आ जागा 100% 100% में कितने खरीद पारा है वो 5 x 5 25 kg तो फिलाल की condition में 100% रुपीज में जितने भी है उसमें कितने खरीद पारा 25 kg और 100% रुपए है कितने 100% रुपए का मतलब है 320 रुपीज 100% का मतलब है 320 रुपीज तो 320 रुपए में वो अभी की condition में कितने खरीद पारा है 25 kg खरीद पारा है तो पहले कितने खरीद रहोगा पहले 5 kg ज्यादा खरीद रहोगा पैसे कितने हैं पैसे तो वही है 320 रुपी 320 रुपे में पहले 20 केजी खरीद रहा होगा 320 रुपे में अगर 20 केजी खरीद रहा होगा तो इसको 0 से अपन 0 काटे है और 2 से ये कड़ जाएगा कितना 16 टाइम तो 16 रुपीज में कितने खरीद रहा होगा 1 केजी 16 रुपीज में अगर 1 केजी खरीद रहा होगा तो ये क्या प्राइज नहीं आ गया अब बोलो सर बिलकुल आ गया 16 रुपीज पर केजी ये क्या आ गया और अपन से औरिजनल प्राइज ही पूछाता तो ये क्या होगा अपना आंसर होगा ठीक है